दोस्तों, अगर आप एक किसी भी entrance एग्ज़ाम के स्टूडेंट हैं जिसमें chemistry से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, सो आज आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कि आपको chemistry ki taiyari entrance के लिए कैसे करनी है, जिस भी entrance में chemistry से क्वेश्चंस बनते हैं। सो दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा एंड चैनल पे पहली बार आते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रोशन और स्वागत है आप सभी का Pandey ji Technical में। दोस्तों, यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं अपने सबसे पहले पॉइंट से। सबसे पहला पॉइंट हमारा ये है कि इम्पोर्टेंट चैप्टर। देखिए दोस्त, इसका मीन्स क्या हुआ कि इम्पोर्टेंट चैप्टर का मतलब हमारा ये है कि उस चैप्टर से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके entrance में पूछा जाए, तो उन चैप्टर्स को आपको फाइंड आउट करना होगा जिससे आपके entrance में जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। अब आपको पता कैसे लगेगा कि किस जो चैप्टर से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं हमारे entrance में, तो आप प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चंस पेपर हैं सबको कलेक्ट कीजिए और उसमें से फाइंड आउट कीजिए कि किस चैप्टर से कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो इस तरीके से आप मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर को ढूंढ लेंगे एंड उस पर अगर आप ज़्यादा फोकस करेंगे तो आपके entrance में ज़्यादा मार्क्स आने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहेंगे। क्योंकि देखिए, इंपॉर्टेंट चैप्टर से ही क्वेश्चंस बनते हैं, क्योंकि मोस्टली ट्रिकी क्वेश्चन और मोस्टली न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो हैं वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट चैप्टर से ही दिए जाते हैं। तो इन बात का ध्यान रखिए। सबसे पहला पॉइंट तो हमारा ये रहा कि इंपॉर्टेंट चैप्टर, ठीक है। इंपॉर्टेंट चैप्टर मीन्स एक बार और क्लियर कर दूं, मैक्सिमम मार्क्स के जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मैक्सिमम जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिन चैप्टर से पूछे जाते हैं, उन्हें हम इंपॉर्टेंट चैप्टर के तौर पे लेंगे। अब फॉर एग्जांपल के तौर पे अगर हम लें तो देखिए, ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, फ्यूल जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। बहुत सारे ऐसे हैं आप फाइंड आउट कर सकते हैं जिससे आपके ज़्यादा entrance में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है दोस्त। अब देखिए, दूसरा जो पॉइंट हमारा ये है वो हमारा है केमिकल फार्मूला। देखिए, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारे लिए। केमिकल फार्मूला से दो या तीन क्वेश्चन ज़रूर आपके entrance में पूछे जाते हैं, जिस भी entrance में chemistry सब्जेक्ट से जो है वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो फार्मूला के लिए जो है वो आप बहुत सारे इंपॉर्टेंट ऐसे फार्मूले हैं। अगर हम फॉर एग्जांपल की बात करें तो फिटकरी का फार्मूला, कॉपर पायराइट का फार्मूला, इसके अलावा बहुत सारे फार्मूले हैं जो आपके entrance में बहुत बार इससे क्वेश्चन बने हैं एंड बनेंगे भी, ठीक है दोस्त। तो जितने भी इम्पोर्टेंट आपके फार्मूले हैं उन सभी पे फोकस कीजिए। ये एक काम कीजिए, आप जो है वो एक नोट्स बना लीजिए जिसमें जो है वो दो तीन पेज केवल जितने भी फार्मूला हैं इंपॉर्टेंट वो सभी नोट डाउन कर लीजिए और उसका बार बार रिवीजन करते जाइए। इससे क्या होगा कि इससे आपकी जो है वो प्रैक्टिस बनी रहेगी एंड फार्मूला हमेशा के लिए आपको याद हो जाएगा, ठीक है दोस्त। तीसरा जो टॉपिक आता है वो हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि इम्पोर्टेंट टॉपिक, इसका मीन्स क्या है इस वीडियो के अंतर्गत हम आपको बताने वाले हैं।
देखिए इंपॉर्टेंट टॉपिक की अगर हम फॉर एग्जांपल की बात करें तो इसमें देखिए कई तरीके से आप इंपॉर्टेंट टॉपिक को ढूंढ सकते हैं। जैसे पहले अगर हम बात करें तो ऊर्ध्वपातज पदार्थ क्या होते हैं, ठीक है, तो इन ये हो गया, ठीक है। अब दूसरी जो है वो पीएच वैल्यू क्या है, प्रमुख अयस्क के नाम तथा सूत्र क्या क्या हैं, तो ये चीज़ें आप इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर ले सकते हैं। आपको जो भी टॉपिक से एक से ज़्यादा क्वेश्चन बनते हुए नज़र आएँ उन्हें आप एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के रूप में नोट डाउन कर लीजिए और उससे जितने भी क्वेश्चंस बने हैं या फिर बन सकते हैं उनका रिवीजन बार बार कीजिए, ठीक है दोस्त। तो आपको इससे पता लग जाएगा कि कितने मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं आपका और मोस्ट इम्पोर्टेंट चैप्टर हैं। देखिए मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक को खोजने के लिए आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट अगर चैप्टर की रिवीजन करेंगे, पढ़ेंगे उसको, तो उसमें से ही आपको फाइंड आउट हो जाएगा मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखें जिससे आपका जो है वो entrance में ज़्यादा मार्क्स है। चौथा जो जो है वो कॉमन है, जो सभी बताते हैं कि आप रेगुलर स्टडी कीजिए। रेगुलर स्टडी करने से क्या होगा कि जो आपने पीछे पढ़ा है वो तो आपका तैयार रहेगा ही और नेक्स्ट भी नई चीज़ें आप सीख पाएंगे, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा मायने रखता है कि आप स्टडी रेगुलरली कीजिए, ना कि आप दो दिन बहुत ज़्यादा पढ़िए और एक दिन बिल्कुल भी ना पढ़िए, तो इससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, इससे आपका ही नुकसान होने वाला है, ठीक है दोस्त। तो जितना पढ़िए आप रेगुलर पढ़िए, ये मायने नहीं रखता कि आप कितने घंटे पढ़ते हैं, एक ही घंटा पढ़िए लेकिन रेगुलर पढ़िए, इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। एंड लास्ट एंड कॉमन जो सबसे सब जो यूट्यूबर्स हैं या फिर सब टीचर्स जो हैं वो बताते हैं कि रिवीजन करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो लास्ट हमारा टॉपिक यही रहेगा कि रिवीजन कीजिए। रिवीजन कैसे कीजिए, देखिए न्यू टॉपिक को ज़्यादा फोकस कीजिए एग्ज़ाम के तीन महीने से, ठीक है। अगर एग्ज़ाम आपका तीन महीना है entrance एग्ज़ाम, तो उसमें आप नया चीज़ ज़्यादा प्रयास करिए पढ़ने का और रिवीजन कम कीजिए। यानी कि अगर आप चार घंटे पढ़ते हैं तो उसमें आधे घंटे रिवीजन कीजिए और बाकी साढ़े तीन घंटे आप स्टडी कीजिए नई चीज़ों के ऊपर। एंड अगर आपका एग्जामिनेशन जो है वो एक महीने बचते हैं, वन मंथ बचते हैं, तो रेशियो जो है वो बढ़ा दीजिए रिवीजन वाला। क्योंकि अगर एग्ज़ाम टाइम में भी आप चार घंटे पढ़ते हैं तो दो घंटे जो है वो आप रिवीजन को दीजिए और दो घंटे जो है वो सारी चीज़ों को पढ़ने में लगाइए। इससे क्या होगा कि पीछे का जो है वो ज़्यादा याद रहेगा, जिससे आपके अगर क्वेश्चन पूछे जाते हैं पीछे से भी तो आप जो है वो बहुत अच्छे तरीके से उसको एक्सप्रेस कर पाएंगे याद किया हुआ अपना, ठीक है दोस्त। तो इन सारी चीज़ों को समझ में जो है वो गांठ बांध लीजिए कि ये सारी चीज़ें हमें भूलनी नहीं हैं, तभी आप chemistry में बहुत अच्छा कर सकते हैं। और chemistry का पेपर जो है वो कुछ आसान नहीं आता है, इस बात को ध्यान में रखते हुए बहुत अच्छे से तैयारी कीजिए। हमारे चैनल पे आपको बहुत सारी हेल्प मिलेंगी chemistry से रिलेटेड, तो इन सभी बातों का ध्यान रखते हुए मैं अपने बात ख़त्म करता हूँ।
उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को हमारे लाइक करके बताइए, कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी एंड वाकई में अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों में शेयर करके हमें ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।